हेलो दोस्तों, welcome to my channel plants for gardening में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं बात करूँगी आप लोगों से कैलेंडुला प्लांट पे, जिसमें आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो रही है और ये प्लांट भी बहुत अच्छे होते हैं, विंटर सीजन के होते हैं और बहुत सारे कलर में आते हैं। मेरे पास सिर्फ दो ही कलर है इस समय, येलो है और थोड़ा सा लाइट ऑरेंज कलर का है। तो आप देख सकते हैं फूलों का साइज़ क्या है और ये काफ़ी दिनों से खिले रहते हैं, मतलब दो चार दिन चल जाते हैं, खिलते हैं। विंटर सीजन का बहुत ही प्यारा प्लांट है और अधिकतर सभी के गार्डन में ये लगा होता है। एक प्लांट में कई फूल निकलते हैं, कई ब्रांचें होती हैं, तो फूलों का संख्या तो गिना नहीं जा सकता क्योंकि बहुत ज़्यादा फूल खिलते हैं इसमें। और ये हम मैंने देखा है कि नर्सरी में बहुत सस्ते दामों पे भी मिलता है। तो आज मैं बात करूंगी इस पे कि आप लोग इस समय इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र दे सकते हो ताकि इसी तरह के फूल खिले और प्लांट भी बहुत हेल्दी रहे। मैंने हमेशा बताया है आप लोगों से कि केमिकल वाली जो खादें होती बाज़ार में मिलती हैं, जो नए gardening दोस्त हैं हमारे, उनको नहीं क्वांटिटी पता होती है, तो बहुत सारे लोगों का प्लांट मर जाता है और बहुत सारे लोग जो जानते हैं वो अपना जो है डाल के प्लांट को ग्रोथ में ले आते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊंगी कि इसमें सबसे अच्छी खाद कौन सी होती है जो कि आप लोग जो है घर में तैयार कर सकते हो और जो है उसको बनाना बहुत ही आसान होता है दोस्तों। और मैं एक बात और बताना चाहती हूँ, जब भी इन प्लांट को आप नर्सरी से लाते हो तो छोटे प्लांट ही लाइए, क्योंकि इनकी ग्रोथ जो है बहुत बड़ी नहीं होती है, बहुत बड़े-बड़े नहीं होते हैं ये। और ये मतलब गुच्छ गुच्छे में बिल्कुल नीचे ही थोड़ा सा घना हो जाता है और कई ब्रांचें होती हैं, बिल्कुल पेड़ नहीं बनता है, ये एक पौधा बन के रह जाता है। तो आज मैं यही बात करूंगी आप लोगों से कि कैसे इसको जो है इससे बीज तैयार कर सकते हैं और कैसे बीज निकलते हैं। ये देखिए, ये जैसे फूल था, मैंने ऊपर का भाग हटा दिया था, तो यही सूख जाता है, इसी से बीज हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं। और देख सकते हैं आप लोग मेरे जो प्लांट है वो काफ़ी हेल्दी हैं और काफ़ी फ्लावरिंग भी कर रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि जो है इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे होती है इसमें, तो इसके लिए थोड़ा सा फर्टिलाइज़र देना पड़ता है। अब मैं एक चीज़ आपको अभी दिखाऊंगी आगे कि कैसे जो है बीज को कलेक्ट कर सकते हैं। जब हमारे ये फूल खिलते हैं तो सबसे इस तरह का फूल खिलता है, जब ये फूल सूख जाता है इस तरह का, देखिए इस तरह से बीज तैयार होते हैं। जब ये फूल खिलता है, सूख जाता है, तो इसमें एक छोटा सा नीचे जो है उसका बीज बनता है। जैसे ये देखो, इस तरह से ऊपर वाला फूल हटा देंगे और ये ये चीज़ अब क्या होता है, ये सूख जाएगा, इसी से बीज हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं। ये तरीका होता है और मैं आगे भी इस पे वीडियो बना के आप लोगों के लिए डालूंगी, तो आप लोग वो भी देखिएगा। और अब मैं बात करती हूँ कि इसमें फर्टिलाइज़र आपको कौन सा देना। मैं हमेशा बताती हूँ कि बाज़ार वाली जो खाद होती है वो थोड़ा सा केमिकल वाली होती है और उसको डालना ज़्यादा ठीक नहीं होता है, इसलिए ऑर्गेनिक खाद ज़्यादा बेहतर होता है। मैंने जब इनको लगाया था तो मैंने घर पे ही एक साल पहले खाद बनाई थी। ऑर्गेनिक जो सब्जियों के छिकलों की खाद होती है दोस्तों, वो मैंने बनाई थी और पहली बार बनाई थी, इसलिए मैंने उस पर कोई वीडियो नहीं डाला था। लेकिन इस बार मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊँगी कि कैसे जो है आप लोग घर के कचरे से जो सब्जियों का छिकला निकलता है उनसे कैसे खाद बना सकते हो। बहुत आसान होता है, बहुत ईजी होता है और हमारे प्लांटों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो मैं ज़रूर आप लोगों को बताऊँगी। तो मैं बात करूँगी सबसे पहले कि आप लोग इसमें फर्टिलाइज़र कैसे दे सकते हो। घर का जो फर्टिलाइज़र बना होता है दोस्तों, वो दो प्रकार का होता है। जैसे कि मिट्टी में हम लोग डालते हैं, जब कोई सब्जियों के छिकले होते हैं या लहसुन प्याज का छिकला होता है तो उसे मिट्टी में डाल के भी बनाया जा सकता है, उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बनाया जा सकता है। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने आप लोगों को कई वीडियो में बना बना के बताया है और फंगिसाइड भी बताया है, नीम की पत्तियों का कैसे आप लोग बना के डाल सकते हो। तो आप लोग ये ऑर्गेनिक खाद जो है घर पे बनाने का सबसे आसान तरीका ये होता है कि जैसे सब्जियों के छिकले निकलते हैं, आप उसको जो है बाल्टी में, एक बाल्टी पानी में भर के आप डाल दीजिए, उससे एक हफ्ते में तैयार हो जाता है। और एक हफ्ते बाद मतलब पाँच से छः दिन तक उसको रखा रहने दीजिए, उसको डाल दीजिए इसमें पानी में मिला के। उसके बाद इसमें देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ होगी, कितनी अच्छी फ्लावरिंग होगी। जो सब्जियों के छिकले होते हैं दोस्तों, वो हमारे प्लांटों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, आप छिकला जैसे होता है तो उसको भी डाल सकते हो, लेकिन उसके लिए गमला बड़ा होना चाहिए जिस गमले में प्लांट लगा हो। अगर छोटा है तो लिक्विड फर्टिलाइज़र सबसे बेहतर होता है। मैंने जब इसको लगाया था तो बहुत ही ऑर्गेनिक खाद तैयार किया था, मुझे पता नहीं था कि वो खाद इतनी अच्छी बन जाएगी। और लमसम मैंने छः से एक साल तक उसको रखा रहने दिया था, क्योंकि मुझे डर था, पहली बार बनाया था कि कैसे बनेगी, कैसे क्या होगा, मुझे कुछ भी पता नहीं था। मैंने उसको बना के अलग किनारे रख दिया था बोरी में भर के, और उसमें मैंने मिट्टी भी डाल दिया था। एक साल बाद जब देखा मैंने तो इतनी बढ़िया खाद तैयार हुई कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती हूँ, क्योंकि मैंने दिखाया नहीं, कोई वीडियो बनाया नहीं, इसीलिए मैं ये चीज़ें बता नहीं सकती हूँ। लेकिन आगे मैं ज़रूर बताने की कोशिश करूँगी और आप लोगों को दिखाऊँगी। तो कैलेंडुला का जो प्लांट होता है दोस्तों, इसमें सबसे ज़्यादा बेहतर खाद जो होता है वो ऑर्गेनिक होता है। आप केमिकल वाली भी थोड़ा सा यूज़ कर सकते हो। अगर आप घर में बनाना नहीं चाहते हो, आपके पास टाइम नहीं है, तब आप जो है केमिकल वाली खाद डाल सकते हो, जैसे कि पोटास है, बोन मील है और फंगिसाइड थोड़ा सा मिला के तीन चार खाद आती हैं, वो आप दे सकते हो। पोटास जो होता है वो मेन फ्लावरिंग के लिए होता है। आप लोग केवल अगर कोई खाद नहीं है, पोटास ही है आपके पास केवल, तो आप एक चम्मच छोटा आप सारे गमलों में डाल सकते हो। और अगर आप घर में बनाना चाह रहे हो, ऑर्गेनिक खाद देना चाह रहे हो अपने प्लांट को, तो आप लोग जो है किचन वेस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र या उसको खाद बना के आप दे सकते हो। तो ये दो जो खाद होती हैं बहुत ही बेहतर होती हैं हमारे सारे प्लांटों के लिए। तो आप लोग इस तरह से भी इसमें जो है डाल सकते हो, चाहे आप ऑर्गेनिक दीजिए या फिर जो है आप जो है केमिकल वाली दीजिए, मतलब केमिकल वाली थोड़ा क्वांटिटी कम रखिए, आप दे सकते हो। तो इस तरह से प्लांट की केयर कर सकते हैं आप लोग। आज मैं बताना यही चाहती थी कि आप लोग दो खाद इस सीज़न में अपने प्लांटों को ज़रूर दीजिए। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करना दोस्तों, ताकि बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी मिल सके और इस तरह के वीडियो और ज़्यादा मैं सभी तक पहुंचा सकूं। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ मैं आप तक पहुँचा सकूँ। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों आप अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, बहुत सारा ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड, बाय।